Hello guys, welcome back to our YouTube channel again, जहां पर हम आज बात करेंगे एक नए हेल्थ रिलेटेड टॉपिक पर। आज हम जानेंगे शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाने और प्रजनन क्षमता बढ़ाने के कुछ प्राकृतिक तरीकों के बारे में। तो दोस्तों चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दुनिया भर के पुरुषों में स्पर्म काउंट की समस्या काफी आम है। कम स्पर्म काउंट बच्चे पैदा करने की ताकत में कमी यानी फर्टिलिटी स्ट्रगल में योगदान देता है। इस वीडियो में आप शुक्राणु की संख्या बढ़ाने और प्रजनन क्षमता को बढ़ाने के विभिन्न तरीकों के बारे में अधिक जान सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं शुक्राणुओं की संख्या कम होने के कुछ मुख्य लक्षणों के बारे में। शुक्राणुओं की संख्या में कमी होने का मुख्य लक्षण बच्चे पैदा करने में असमर्थता होता है। इसके अलावा और भी कुछ लक्षण हो सकते हैं, जैसे कम सेक्स ड्राइव, स्तंभन दोष और यौन क्रिया के साथ अन्य समस्याएं, कम शरीर या चेहरे के बाल और हार्मोन या गुणसूत्र असामान्यता के अन्य लक्षण, अंडकोश क्षेत्र में सूजन, गांठ या दर्द आदि। आइए जानते हैं कुछ ऐसे ही प्राकृतिक उपचार के बारे में जो आपको उच्च शुक्राणुओं की संख्या प्राप्त करने और आपकी प्रजनन क्षमता में सुधार करने में मदद कर सकते हैं। नंबर एक, नियमित रूप से व्यायाम करें। दोस्तों अधिक वजन या मोटा होना आपको कई स्वास्थ्य समस्याओं के उच्च जोखिम में डालता है। यह आपके शुक्राणुओं की संख्या को भी कम कर सकता है और प्रजनन क्षमता को प्रभावित कर सकता है। वजन कम करना शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण उपायों में से एक है। यहीं से नियमित व्यायाम की शुरुआत होती है। अध्ययनों से पता चलता है कि नियमित रूप से व्यायाम करने से रक्त प्रवाह में सुधार हो सकता है, आपके शुक्राणुओं की संख्या बढ़ सकती है और वीर्य की गुणवत्ता में सुधार हो सकता है। नंबर दो, धूम्रपान छोड़ें। दोस्तों धूम्रपान एक बुरी आदत है जो आपके स्वास्थ्य को कई तरह से नुकसान पहुंचाती है। कैंसर और हृदय रोग के उच्च जोखिम के अलावा धूम्रपान प्रजनन क्षमता को भी प्रभावित कर सकता है। धूम्रपान शुक्राणु की संख्या को कम करता है। जो पुरुष मध्यम या भारी मात्रा में तंबाकू का सेवन करते हैं, उनमें कम मात्रा में धूम्रपान करने वालों की तुलना में शुक्राणु की गुणवत्ता कम होती है। यह आदत शुक्राणु डीएनए को प्रभावित कर सकती है, इसलिए शुक्राणुओं की मात्रा को स्वाभाविक रूप से बढ़ाने के लिए धूम्रपान छोड़ना एक महत्वपूर्ण रणनीति है। नंबर तीन, पर्याप्त विटामिन सी प्राप्त करें। दोस्तों विटामिन सी के लाभ एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली से परे जाते हैं और उच्च शुक्राणुओं की संख्या तक विस्तारित होते हैं। विटामिन सी एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में काम करता है, जैसे विटामिन ई, जो मुख्य कणों को बेअसर करता है और उनके कारण होने वाले ऑक्सीडेटिव तनाव को रोकता या प्रतिबंधित करता है। अध्ययनों से पता चलता है कि ऑक्सीडेटिव तनाव पुरुष कारक बांझपन से जुड़ा हुआ होता है। विटामिन सी न केवल शुक्राणुओं की संख्या और गतिशीलता में सुधार करता है, बल्कि विकृत शुक्राणु कोशिकाओं की संख्या को भी कम करता है। विटामिन सी की सबसे अच्छी बात यह होती है कि आप स्वस्थ आहार के माध्यम से पर्याप्त मात्रा में प्राप्त कर सकते हैं। नंबर चार, पर्याप्त नींद लें। दोस्तों अपर्याप्त नींद शुक्राणु की खराब गुणवत्ता से जुड़ी है। नींद की कमी से तनाव का स्तर बढ़ जाता है और testosterone कम हो सकता है। इसलिए पर्याप्त रात का आराम यौन और प्रजनन स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण होता है। स्वस्थ शुक्राणु के लिए हर रात सात से नौ घंटे की नींद लेने का प्रयास करना चाहिए। नंबर पांच, पर्याप्त विटामिन डी प्राप्त करें।
दोस्तों, विटामिन डी पुरुष और महिला प्रजनन क्षमता के लिए समान रूप से महत्वपूर्ण होता है। इसे सनशाइन विटामिन के रूप में भी जाना जाता है। यह शरीर में testosterone के स्तर को बढ़ा सकता है। कुछ अध्ययनों से पता चलता है कि विटामिन डी की कमी वाले पुरुषों में testosterone कम होता है। इसके अतिरिक्त उच्च विटामिन डी का स्तर शुक्राणु की गतिशीलता में वृद्धि के साथ जुड़ा हुआ है। विटामिन डी के अच्छे आहार स्रोतों में ऑयली फिश जैसे सैल्मन, लीवर, अंडे की जर्दी, फोर्टिफाइड खाद्य पदार्थ और मशरूम शामिल हैं। नंबर छह, तनाव का प्रबंधन करें। दोस्तों, तनाव यौन संतुष्टि को कम कर सकता है और प्रजनन क्षमता को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है। उच्च स्तर तनाव हार्मोन, जिसे कोर्टिसोल कहा जाता है, इसका सीधा संबंध कम testosterone से होता है। चूंकि testosterone सीधे प्रजनन क्षमता और शुक्राणु की गुणवत्ता से संबंधित है, इसलिए यह निष्कर्ष निकालना आसान है कि तनाव शुक्राणु की संख्या को कम कर सकता है और प्रजनन समस्याओं में योगदान कर सकता है। प्रजनन क्षमता में सुधार और शुक्राणु की संख्या बढ़ाने के लिए तनाव का प्रबंधन करें। कुछ ऐसा खोजें जो आपको सुकून दे और आपको अच्छे मूड में लाए। कुछ लोग व्यायाम करते हैं, जबकि अन्य पढ़ते, लिखते या कुछ और करते हैं। मुद्दा यह है कि आपको कभी भी तनाव को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए और उसे अनियंत्रित नहीं छोड़ देना चाहिए। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में शुक्राणु की संख्या बढ़ाने और प्रजनन क्षमता बढ़ाने के कुछ प्राकृतिक तरीकों के बारे में जाना। उम्मीद है आपको हमारी यह वीडियो जरूर पसंद आई होगी। इससे जुड़ा हुआ कोई भी अगर सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की फायदेमंद जानकारी पाने के लिए देखते रहें हमारा यूट्यूब चैनल। शुक्रिया।